Adhyay 48, पंचदेव पहाड़ के दरबार का विवरण। श्रीपाद स्त्री पुरुषों को संपादन करने का विधान आता है यहाँ पर। साधारणतः श्रीपाद गुरुवार पंचदेव पहाड़ में दरबार करते थे। वे कृष्णा नदी पर चलकर जाते थे, जहां अपना पद रखते थे। वहां से एक पद्म उद्भव होता था। उस पद्म पर खड़ा कैसे रह सकती है, ये बात तो मानव के कल्पना के अतीत ही है। इसके अलावा पानी पर चलना ही अद्भुत विषय है। कुछ समय तक देखने वालों को ये जादू सा लगता था, फिर साधारण लीला मानने लगे। श्रीपाद जी जब कृष्णा के उस पार जाते थे, भक्त आदर पूर्वक आगे बढ़कर उनका भव्य स्वागत करते थे। शाम तक दरबार चलता था। लौटकर कृष्णा पर चलकर आने के समय में भी वो ही होता था। तब सभी भक्त विदाई देते थे। रात में कुरोपुर में अकेले रहते थे। हर शुक्रवार विवाह लायक कन्याओं को सुहाग आकांक्षा करने वाली महिलाओं को हल्दी से जड़ देते थे। उनसे बड़े महिलाओं को माँ, सुमति माँ, अनसुईया कहकर बुलाते थे। उनसे छोटे वालों को सादर से माँ, वासवी माँ, विद्याधरी माँ, राधा माँ ऐसे कहकर पुकारते थे। सुरेखा कहकर बुलाते थे। उम्र में अपने से छोटे लड़कों को बेटा, सोनू आदि कहते थे। अपने पिता की उम्र वालों को अय्या या नायना बुलाते थे और दादा के वयस्क लोगों को दादा और औरतों को नानी माँ बुलाते थे। श्रीपाद के नित्य कर्म और दरबार। शुक्रवार का दरबार कभी कुरोपुर में, कभी पंचदेव पहाड़ में करते थे। गुरुवार का दरबार भी इसी तरह अपनी मर्जी से जहां चाहे वहां करते थे। रविवार के दरबार में अत्यंत गहरी योग विद्या के बारे में भाषण देते थे। उसके बाद आगंतुकों के कुशल समाचार पूछते थे। बहुत सब्री से उनकी मुश्किलें सुनकर अभय प्रदान करते थे। सोमवार के दरबार में पुराण गाथाएं सुनते थे। मंगलवार उपनिषद के बारे में विवरण देते थे। फिर साधकों की उलझने सुनकर उन्हें सुलझाने के मार्ग बताना, अभय प्रदान करना आदि होता था। बुधवार वेदों और वेदार्थों के बारे में विस्तार रूप से अवगाहन करवाते थे। फिर भक्तों की बाधाएं सुनना आदि नित्य कार्यक्रम। गुरुवार गुरु तत्व के बारे में विश्लेषण देते थे। फिर नियत कार्यक्रम के बाद उस दिन भक्तों के लिए विशेष रूप से खाना बनवाते थे। जब कभी साधकों पर विशेष प्रेम उभरता था तो खुद परोसते थे, नसीब वालों को खुद खिलाते थे। यदि कोई खाने में शर्मा रहे तो निवाला मुंह में ठूसते थे। बोलते थे कि मेरा खजाना सदा भरा हुआ ही रहता है, धनाभाव या अन्नाभाव होने की संभावना ही नहीं। शुक्रवार श्री विद्या के बारे में बोध करते थे। उस दिन अवश्य हल्दी जड़े बांटते थे। शनिवार शिवाराधना महात्मा के बारे में बताते।
जिन्होंने श्रीपाद का दरबार देखा है वो तो धन्य है। भक्त सब्जियां, चावल, जवार, बाजरा, रागी आदि लाते थे। प्रत्येक दिन अन्न संतर्पण होता था, मगर गुरुवार के विशेष तौर से पकाया जाता था। उस दिन कुछ मीठा बनाकर भक्तों में बांटते थे। उनका हृदय बहुत कोमल है, किसी को भी पीड़ा वे नहीं देख सकते। जो असहनीय पीड़ा से दरबार आते थे, स्वस्थ होकर खुशी से घर लौटते थे। वो बोलते थे कि श्री दत्त पुराण पढ़ने से अवश्य अनुग्रह मिलता है। उनका प्यार करोड़ों माँ के प्यार के समान है। रात में किसी को भी कुरुपुर में ठहरने नहीं देते। मेरे साथ जो वृद्ध सन्यासी आया था उन्हें कुछ दिन रहने दिया। मुझे भी रात में रुकने की अनुमति मिल गई। वृद्ध सन्यासी को काशी में ठहरने और वही देह त्याग करने के लिए बोला। बर्तन मांजना, खाना पकाना, भक्तों की सुविधा देखना, ये मेरी विधियां थी। किसी भी समय कोई भी दरबार आए तो उसे अवश्य खाना खिलाना है। यद्यपि कोई खाकर आते थे, फिर भी ये यहाँ का प्रसाद अन्न का प्रसाद है, इसलिए अवश्य खाने के लिए कहते थे। अगर मैंने ये कह दिया कि पकाया हुआ खाना कम है और आगंतुक ज्यादा है, तो अपने कमंडल से पानी लेकर खाद्य पदार्थों पर प्रोक्षण करते थे, जिससे वे अक्षय रहते थे। इस तरह कई बार हुआ था। रात में देवता अनेक प्रकार के विमानों में कुरुपुर आकर महागुरु की सेवा करते थे, आशीर्वाद लेते थे। कभी-कभी हिमालय से योगी आते थे, जिनके शरीर कांतिपुंज की तरह होता था। वे भी पानी पर चलकर आते थे। श्रीपाद खुद खाना बनाकर उन्हें भी खिलाते थे। श्रीपाद मुट्ठी भर खाना खाते थे, चाहे वो भात हो या बाजरे से या रागी से बना हुआ खाना हो। वो अक्सर बोला करते थे कि उनके भक्त पेट भर खाने से उन्हें आनंद मिलता है। रजक रविदास को श्री चरण के कपड़े धोने का सौभाग्य मिला था। उनके दर्शन के बाद भी जो अपनी दुष्ट प्रवृत्ति न बदली, उन्हें अजीब तकलीफें झेलनी पड़ती थी। फिर उन तकलीफों पर दूर करने श्रीपाद के चरण में आते थे। वे अक्सर कहा करते थे कि पितरों के विधि युक्त श्राद्ध कर्म अवश्य करना चाहिए। वो ये भी कहते थे कि अष्टादश वर्ण के लोग उनकी संतान जैसे हैं, किसी के प्रति वे पक्षपात बुद्धि नहीं रखते। उनसे किए गए धर्मों व कर्मों के अनुगुण ही वे फल देते हैं। भावी अवतारों में साधकों के प्रति उनका बर्ताव सख्त होगा, जबकि इस अवतार में भक्तों के प्रति वे नरम पूर्वक व्यवहार कर रहे हैं। इसलिए साधकों को ये मौका नहीं गंवाने की चेतावनी देते थे। कई जन्मों के पुण्य फल से उनका दर्शन मिलता है। साधक को इस सद अवकाश का भरपूर फायदा उठाना चाहिए, नहीं तो कई जन्मों के बाद ही सदगुरु का दर्शन हो सकता है। पूरी दुनिया में किसी भी युग में एक लाख पच्चीस हजार सिद्ध पुरुष विद्यमान होते हैं। वे सभी उनके अंश ही है।
इनमें से किसी का भी आश्रय ले उनका अनुग्रह सिद्ध पुरुषों के जरिए भक्त पर प्रसारित होगा। ये ये भी कहा करते हैं कि ये सारी सृष्टि का आधारभूत है। उनके संकल्प ही सृष्टि स्थिति लय को जारी रखता है। तुम अपने गुरु को प्रणाम करते हो तो वे अपने गुरु को, इस तरह यह श्रृंखला आखिर आदि गुरु तक ही पहुंचता है, जिससे तुम्हें आदि गुरु को प्रणाम करने का पुण्य मिलता है। अर्थात तुम जिस किसी को भी प्रणाम करो वो अम, वे आदि गुरु को चरणों में ही समर्पित होता है। उनकी आराधना करने वालों को यह पर सुख मिलता है। किसी पर द्वेष की भावना कदापि नहीं रखना चाहिए, क्योंकि वो भी अंत में प्रभु के पास ही पहुंचती है। अगर वे अनुग्रह करना चाहे तो योग्यता योग्य नहीं देखते हैं, बल्कि उनके अनुग्रह पाने की क्षमता व सात्विक भावनाएं व्यक्ति में रहनी चाहिए। मन में भगवान का स्मरण करते हुए सभी कामकाज निपटाना चाहिए। कुरवपुर विशेष महिमान्वित क्षेत्र है। वहाँ का ईश्वर जागृत मूर्ति, वहाँ पर देवता, महर्षि, महापुरुष भेष बदलकर आते हैं। यहाँ सभी का अपना अपना मन में भगवान का नाम स्मरण करते हुए अपने कर्म करना चाहिए। वे कर्म भी धर्म के अनुरूप ही होना चाहिए। उनके दर्शन से सभी पाप लुप्त हो जाते हैं। उसके बाद अगर आप पुण्य कर्मों से रुचि रखते हैं तो शुभ फल प्राप्त होते हैं। उनके अमृतवाणी का अनुसरण करते हुए हम अपने जीवन में खुशी व आनंद ला सकते हैं। जय हो shripad vallabh की। धन्यवाद।